हेलो एवरीवन, मैं हूं amita और perfect recipe with amita में आप सबका स्वागत। आज हम बना रहे हैं suji aur nariyal के एकदम बढ़िया से मुंह में जाते ही घुल जाएंगे ऐसे लड्डू। तो चलिए रेसिपी को बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैंने ली है यहाँ पे चार कटोरी suji और चार कटोरी कसा हुआ नारियल। अब हम गैस पे एक कढ़ाई को चढ़ा देंगे और इस कढ़ाई में हम डाल देंगे डेढ़ कटोरी घी। मैंने यहाँ पे देसी घी का इस्तेमाल किया है, अगर आप चाहो तो वनस्पति घी में भी इसे बना सकते हो। डेढ़ कटोरी घी हम डाल रहे हैं इस कढ़ाई में। एक बात का हमें यहाँ ज़रूर ध्यान रखना है कि जिस कटोरी से हम घी नाप रहे हैं उसी कटोरी से बाकी की सारी चीज़ें भी नाप लें। अब मेजरिंग कप्स तो हर किसी के घर में होते नहीं हैं, तो इसलिए किसी भी घर की कटोरी का नाप आप सेट कर लें। अब घी गरम हो चुका है। इस गरम घी में हम डालेंगे ये चार कटोरी सूजी। मैंने यहाँ पे मीडियम वाली सूजी ली है। इस सूजी को हम डाल देंगे घी में और गरम घी में इसे मिलाते हुए अच्छे से लगातार चलाते हुए हमें इसे भूनना है। हम दस से पंद्रह मिनट तक इस सूजी को भूनेंगे और गैस की फ्लेम को मैंने रखा है मीडियम। हाई फ्लेम पे इसे बिल्कुल भी ना भूनें। दस से बारह मिनट हो चुके हैं और इस सूजी का रंग भी हल्का हल्का सा सुनहरा हो गया है। अब इस स्टेज पे हम इसमें मिलाएंगे ये कसा हुआ नारियल और नारियल को भी हम इसी तरह लगातार चलाते हुए भूनेंगे। नारियल को भूनना यहाँ बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है क्योंकि हम फ्रेश नारियल का यूज़ कर रहे हैं। अगर हम इसे नहीं भूनेंगे तो हमारे बनाए हुए लड्डू दो या तीन दिन में ही ख़राब होना शुरू हो जाएंगे। अब दस बारह मिनट के बाद ये suji aur nariyal का मिश्रण अच्छे से भुन चुका है और इसका हल्का हल्का रंग भी सुनहरा हो गया है। आप देख सकते हो नारियल का पानी भी पूरी तरह से सूख चुका है। अब हम इसके लिए बनाएंगे एक चाशनी। मैंने गैस पे एक पैन को चढ़ा दिया है और मैंने ली है तीन कटोरी चीनी। इस चीनी को मैं इस पैन में डाल दूंगी। चार कटोरी सूजी के लिए तीन कटोरी चीनी, ये मेजरमेंट एकदम परफेक्ट है। अब मैं इसमें मिलाऊंगी दो कटोरी पानी। मैंने यहाँ पे दो कटोरी पानी लिया है और इस पानी को हम चीनी में मिला देंगे और इस पानी में चीनी को पूरी तरह से घोल लेंगे। गैस की फ्लेम को मैंने रखा है लो ताकि ये चीनी जल ना जाए।
इस चाशनी को उबाल आने के बाद आप गैस की फ्लेम को बढ़ा सकते हैं। अब चाशनी को उबाल आ चुका है। हमें यहाँ एक तार की चाशनी बनानी है। अब हमें पता कैसे चले कि एक तार की चाशनी कैसी होनी चाहिए? एक चम्मच की सहायता से हम चाशनी की एक एक बूंद को ऐसे गिरा कर देखेंगे। बूंद गिरने के बाद एक तार सा बन रहा है। इसका मतलब है हमारी एक तार की चाशनी परफेक्टली रेडी है। अब इस चाशनी में हम मिलाएंगे हरी इलायची का पाउडर। मैंने यहाँ एक चम्मच हरी इलायची का पाउडर इसमें मिला दिया है ताकि हमारे सारे बनाए हुए लड्डुओं को इलायची का स्वाद अच्छे से लग जाए। अब गैस की फ्लेम को हम कर देंगे बंद और इसमें मिलाएंगे suji aur nariyal का भुना हुआ मिश्रण। ये suji aur nariyal का भुना हुआ मिश्रण मैं पूरी तरह से इस चाशनी में मिला दूंगी। इसे पूरी तरह से मिलाने के बाद हमें इस मिश्रण को एक घंटा ठंडा होने के लिए ढककर रख देना है। इसे मिलाने के तुरंत बाद ये चाहे पतला पतला सा लगे, फिर भी ये एक घंटे में सूजी पूरी तरह से चाशनी को सोख कर लेगी और ये मिश्रण गाढ़ा हो जाएगा। मैं इसे मिला रही हूँ। इसे मिलाने के बाद हम एक घंटा इसे ढककर रख देंगे। एक घंटे बाद इसे हम ज़रूर चेक करेंगे। कभी-कभार एक घंटे के बजाय डेढ़ घंटा भी लग सकता है। ये पूरी तरह से डिपेंड करता है कि आपकी चाशनी कैसी बनी है। अब एक घंटा हो चुका है, हम इसे चेक कर लेते हैं। देखिए, देखने से ही पता चल रहा है कि ये अच्छे से सेट हो गया है। इसका मतलब है सूजी ने चाशनी को पूरी तरह से सोख कर लिया है। अब हम चम्मच की सहायता से इसे देख लेते हैं। देखिए, पहले कितना पतला सा दिख रहा था, अब ये बिल्कुल गाढ़ा हो चुका है। हम एक बार इसे फिर से मिक्स कर लेते हैं। अब ये लड्डू बनाने के लिए बिल्कुल तैयार है। हमें इसी तरह का मिश्रण चाहिए। अब मैंने लिया है यहाँ पे डेसिकेटेड कोकोनट। ये किसी भी ग्रोसरी स्टोर में आसानी से मिल जाता है। इस डेसिकेटेड कोकोनट में हम तैयार लड्डुओं को घोल लेंगे। इसे नारियल का बुरादा भी कहते हैं। इसे मैं एक प्लेट पर निकाल लेती हूँ और फिर हम लड्डू बनाना स्टार्ट करेंगे।
अब हम थोड़ा सा मिश्रण अपनी हथेली में लेके इसके लड्डू बना लेंगे और हर एक लड्डू को हमें इसी तरह से इस नारियल के बुरादे में घोल लेना है। और ये डेसिकेटेड कोकोनट लड्डू पे अच्छे से कोट हो जाए तब तक हमें इसे घोल लेना है। दिख रहा है ना एकदम टेम्पटिंग। अब ये suji aur nariyal का laddu बिल्कुल तैयार है। इसे मैं प्लेट पे रख देती हूँ और इसी तरह सारे मिश्रण के लड्डू बना लेती हूँ। आज की ये suji aur nariyal ke laddu की रेसिपी आपको कैसी लगी ये मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए। और अगर ज़रा सी भी पसंद आई हो तो मेरे इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। हम फिर मिलेंगे ऐसी ही किसी perfect recipe के साथ। तब तक अपना और अपनों का ख्याल रखिए। अच्छा अच्छा खाना बनाते रहिए, खाते रहिए और खिलाते रहिए।